नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सरकारी ड्रीम यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको ssc gd के लिए जो नई वैकेंसी आई है छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पद, उसके लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है वो स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, वो भी स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए टाइम बर्बाद ना करते हम सीधा बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों सबसे पहले जो आपको S S C dot N I C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद जो है आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है, ठीक है। कैप्चर डाल के लॉगिन करना है। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, फर्स्ट टाइम ऑनलाइन आवेदन कर रहे हो, तो इसके लिए आपको जो है new user registration now button पे क्लिक करना है और अपनी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन भर के रजिस्ट्रेशन कर लेना है। फिर आपको एक पासवर्ड मिल जाएगा, एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। उसको जैसे ही आप ऊपर वाले कॉलम में अप्लाई करते हो, जैसे ही आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड, ये वाला कैप्चर यहाँ डाल के लॉगिन बटन पे जैसे क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आता है, जहाँ पे सबसे पहले ऊपर जो है आपको अपना पूरा नाम लिखना है। फिर आपने अगर कुछ नाम चेंज किया है तो यहाँ डालना है, अगर नहीं किया है तो छोड़ देना है। यहाँ पे आपके फादर का नाम डालना है, आपकी मदर का नाम डालना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ डालनी है। उसके बाद वो अपने आप ही आप कितने साल के वो यहाँ दिखा देंगे। फिर आपको जेंडर चुनना है कि आप मेल फीमेल क्या हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी चुननी है। उसके बाद नीचे जो है सिटीज़न ऑफ इंडिया चुनना है, क्योंकि इस भर्ती के लिए जो है नेपाल और भूटान के कैंडिडेट भी अप्लाई करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ इंडियन सिटीज़न चुनना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक आइडेंटिटी मार्क लिखना है, जैसे कि आपके हाथ पैर नाक कान पे कुछ भी तिल वगैरह होगा या कुछ डेथ जो आपकी जन्म से ही कुछ साइन होता है, कुछ टीका वगैरह टीका वगैरह रहता है, काली तिल वगैरह रहता है, तो वो यहाँ पे लिख देना है। आप यहाँ पे अपना जो दसवीं का चुन लेना है कि आप स्टेट्स किस स्टेट से आपने दसवीं पास की है, बारहवीं या ग्रेजुएशन किया है, वो चुन लेना है। यहाँ पे आपके मैट्रिक्स लेवल का जो है बोर्ड सर्टिफिकेट नंबर डाल देना है। यहाँ पे आपने कौन से साल में दसवीं पास की थी वो लिख देना है। यहाँ पे आप एक सर्विसमैन हो या नहीं वो चुन देना है, अगर हो तो यस या तो नो। उसके बाद आपकी अगर आप नहीं हो तो ये सारे कॉलम छोड़ देने, अगर है तो वो भरने हैं। ये सारे नीचे जितने भी कॉलम आपको दिख रहे हैं ये एक सर्विसमैन के लिए है। अगर आप एक सर्विसमैन हो तो ये भरने हैं, अदरवाइज़ आपको इन सारे कॉलम को छोड़ देना है। नीचे जो आपको एज जो एज रिलेक्शन आप लेना चाहते हो कि नहीं, अगर आप S C S T O B C candidate हो तो आपको यहाँ पे येस चुनना है, अदरवाइज़ अगर आप जनरल से हो तो नो चुनना है। उसके बाद आपको एज रिलेक्शन कोड यहाँ से चुनना है। उसके बाद अगर आप एन सी सी कैंडिडेट हो तो येस करना है, अदरवाइज छोड़ देना है। उसके बाद आपको एन सी सी में आपका कौन से टाइप का सर्टिफिकेट है, जैसे मतलब ए बी सी तीन टाइप के होते हैं, तो आप तीनों में से कोई भी एक चुन लेना, उसको वेरीफाई यहाँ पे कर लेना, मतलब दोनों बार वही भरना है। उसके बाद आपको पोस्ट प्रेफरेंस चुनना है, सॉरी एग्जाम एग्ज़ाम प्रेफरेंस चुनना है, आप किस सेंटर पे एग्ज़ाम देना चाहते हो वो एक दो और तीन। आपको अपने स्टेट के जो भी एग्ज़ाम सेंटर्स हैं वो चुन लेने हैं कि आपके सबसे घर के नज़दीक कौन सा एग्ज़ाम सेंटर है, वो आपको यहाँ पे तीनों में से कोई भी एक चुन लेना है। यहाँ पे नीचे जो देख सकते हो आप कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम के लिए जो है आप मीडियम कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम जो है वो कहाँ देना चाहते हो, उसके लिए जो लैंग्वेज वगैरह जो है वो आपको यहाँ पे नीचे चुन लेनी है, ठीक है। और यहाँ पे दोनों टाइम चुनना है आप किस लैंग्वेज में एग्ज़ाम देना चाहते हो। दूसरा आपको जो है अपना स्टेट का डोमिसाइल चुन लेना है और आपके डोमिसाइल का डिस्ट्रिक्ट चुन लेना है। यहाँ पे आपको जो है आपकी स्टेट, आप कुछ heavy migrate of the state, मतलब अपने कुछ स्टेट वगैरह जैसे एज रिलेक्शन मिलता है उनके लिए कुछ मिलता है, उसके लिए ये चुनना है, ठीक है। और उसके बाद जो है स्टेट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, गुजरात जैसे स्टेटों में दंगे वगैरह हुए थे तो उनके लिए रिलेक्शन वगैरह मिलता है, उसके लिए आपको यहाँ पर चुनना है। अगर आपका डिस्ट्रिक्ट जो है नक्सल प्रभावित है या बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट है तो ये यहाँ चुनना है, ठीक है। और उसके बाद आपको नीचे जो है पोस्ट प्रेफरेंस चुनने का मौका मिलता है। यहाँ पे आपको A B C D E F G वगैरह जो भी है वो सारे चुनने हैं, लेकिन आपको पोस्ट प्रेफरेंस कैसे देना है उससे पहले आपको यह वाली ऊपर आई बटन में जो वीडियो दिख रही है वीडियो देखनी है, उसके बाद आपको पोस्ट प्रेफरेंस चुनना है। क्योंकि पोस्ट प्रेफरेंस चुनने में अगर आपने गलती कर दी तो आपको बाद में बहुत ज़्यादा पछतावा होता है, क्योंकि आपको जाना होता है सी I S F में और आपको मिल जाती है सी आर पी एफ, या आपको जाना होता है बी एस एफ में, आपको मिल जाती है एस एस बी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप जिस पोस्ट में जाना चाहते हो, जिस भर्ती जो भी पैरामिलिट्री में जाना चाहते हो, उस बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए कि उसकी नौकरी कैसी है, उसकी ड्यूटियाँ कैसी है और उसमें आपका मतलब खतरा कितना है, ठीक है, कैजुअलिटी का खतरा कितना है, वो सारी जानकारी आपको मैंने ऊपर आई बटन में दे रखी है, उसको देख लो। उसके बाद ही आप चुनना कि आपको फर्स्ट प्रेफरेंस किसको देना है, ठीक है। इसमें कोई ए बी सी डी लिखने की ज़रूरत नहीं है, इसमें डायरेक्ट आप बी सी ए ओ कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। मतलब जो भी है ए बी सी डी का जो भी जितने भी कॉलम है उनको आप आगे पीछे कर सकते हो। जैसे आगे आप बी रख सकते हो, फिर सेकंड पे ए रख सकते हो, फिर डी रख सकते हो, फिर ई रख सकते हो, ऐसे भी रख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। फिर आपका जो हाई सेकेंडरी लेवल का जो दस आप बारहवीं पास हो तो इसको चुन लेना है, आपका वही फिर से आपको ये कर लेना है, मतलब वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद यहाँ यहाँ पे जो है बारहवीं पास कौन से साल में हुए थे वो सारा चुन लेना है। यहाँ पे परसेंटेज वगैरह, रोल नंबर, यूनिवर्सिटी किस यूनिवर्सिटी से पास हुए थे वो सारी जानकारी यहाँ देनी है, ठीक है। यहाँ पे ये वो मैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन ओवर जॉब, अगर आपको ऑलरेडी किसी जॉब वगैरह में तो ये चुन लेना है, अदरवाइज़ आपको नीचे जो है यहाँ पे जो है आपकी पर्सनल डिटेल दिख जाएगी, आपका पूरा एड्रेस दिख जाएगा, जो कि ये मेरा है इसलिए मैंने इसको हाइड कर रखा है।
और नेक्स्ट आपके यहाँ जो है ना, आपको पहले एक अपनी फ़ोटोग्राफ अपलोड करनी है। फ़ोटोग्राफ ऐसे होनी चाहिए जिसमें आपके दोनों कान नज़र आने चाहिए और आपकी फ़ोटो के पीछे जो है वाइट या ब्लैक या रेड बैकग्राउंड होना चाहिए। और फ़ोटो की साइज़ जो है आपकी वो जेपीजी साइज़ में होनी चाहिए, पचास के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और बीस से पचास के बी के बीच में होनी चाहिए। और इसकी साइज़ जो है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से लेकर और वेथ होनी चाहिए और चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर उसकी हाइट होनी चाहिए। सिग्नेचर भी जो है दस से बीस के बी के बीच में होनी चाहिए, जिसकी चार पॉइंट ज़ीरो सेंटीमीटर विथ और टू पॉइंट ज़ीरो सेंटीमीटर हाइट उसकी होनी चाहिए। ये फ़ोटो आप यहाँ पे अपलोड कर देना। और ये फ़ोटो के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी देता हूँ। जब आप फ़ोटो अपलोड करोगे तो फ़ोटो पे आज की डेट, मतलब जिस दिन आप फ़ोटो अपलोड कर रहे हो उस दिन की डेट आप और आपका नाम फ़ोटोग्राफ पे प्रिंटेड करवा देना और वही फ़ोटो आपको अपलोड करनी है। आपकी फ़ोटो पे आपका नाम और आपका, आपकी जो फ़ोटो की जिस दिन वो डेट होगी, जिस दिन आप ऑफलाइन अप्लाई कर रहे हो उस दिन की डेट और आपका नाम फ़ोटो पे होना चाहिए, ठीक है। और ये वहाँ अपलोड कर देनी है और येस चुन लेना है। उसके बाद आपको नीचे जो है I agree button पे क्लिक करना है, ये वाला कैप्चर यहाँ डालना है और सबमिट बटन जो आपको नीचे दिख जाएगा वहाँ पे सबमिट बटन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपके लिए जो नेक्स्ट, अगर आप ओबीसी या जनरल से अप्लाई कर रहे हो तो आपको ऑनलाइन चालान का ऑप्शन खुल जाएगा। वहाँ पे आपको यूपीआई, एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड वगैरह से भी आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। अगर आपके पास आ, अगर आप एस सी, एस टी या महिला ई डब्ल्यू एस वगैरह कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको कोई भी चालान का ऑप्शन नहीं आएगा और वहाँ से बाद में डायरेक्ट आप जैसे ही सबमिट करते हो आपका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अगर आप ओबीसी और जनरल कैंडिडेट हो तो आपके लिए जो है सौ रुपये चालान भरना पड़ेगा, तब जाके फिर आप जो है अपना ऑनलाइन प्रिंट आउट डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने पूरी जानकारी दे दी है कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है। आई होप मैंने दी हुई जानकारी आप समझ गए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना और ssc gd के पल पल के अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों सपोर्ट करो प्लीज़, वीडियो शेयर करो और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए वो भी ज़रूर बताना। मैं मिलता हूँ आपको नए और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।